Hey student, welcome once again. बच्चों आज की इस वाले वीडियो में हम लोग exercise 2.2 का जो लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 4 ना, इसे सॉल्व करना सीखेंगे। देखो यहाँ पर बोला क्या जा रहा है कि आपको x का कुछ ऐसा वैल्यू फाइंड करना है ताकि ये जो इक्वेशन हो हमारा जीरो हो जाए। जैसे हमने प्रीवियस वाला क्वेश्चन जब बनाया था तब वहाँ पर हमको चेक करने के लिए दिया गया था कि x का वैल्यू आप इतना रख करके चेक करो कि जो हमारा पॉलिनोमियल है उसका जो वैल्यू है वो जीरो हो रहा है कि नहीं हो रहा। लेकिन यहाँ पर बस उसी को उल्टा करके दे दिया है कि अब आपको कुछ ऐसा वैल्यू बताने से पहले हमको x का वैल्यू दिया रहता था ना, यहाँ पर हमको x का वैल्यू नहीं दिया, हमको x का वैल्यू पता लगाना है ताकि जो हमारा पॉलिनोमियल है उसका जो वैल्यू हो वो क्या हो जाए, जीरो हो जाए। जब उसको हम लोग सॉल्व करें तो हमारा आंसर जीरो आ जाए। समझ में आ गई मेरी बात? जैसे देखो जो हमारा पहला वाला क्वेश्चन है इसको मैं पहले ओरली समझा देता हूँ, फिर आपको समझाऊंगा कॉपी में कैसे सॉल्व करना है। यहाँ में x plus 5 दिया हुआ है ना, इसका मतलब कि x की जगह पर कुछ ऐसा नंबर लिखो ताकि इसको सॉल्व करने के बाद जीरो आ जाए। तो बताओ मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा? बिल्कुल सही बताया आपने, मैं यहाँ पर -5 लिखूंगा, तब ना मेरा -5 और +5 इक्वल टू 0 आ जाएगा। यानी जो हमारा पहला वाला इक्वेशन है उसके लिए जो x का वैल्यू हो जाएगा वो -5 हो जाएगा अगर हमको 0 बनाना है तो। ठीक है, तो उसी तरीके से आपको सभी के सॉल्व करने हैं। जैसे यहाँ पर हमको +5 लिखना पड़ेगा तब ना 5 में से 5 माइनस होकर के 0 आएगा। तो बस वैसे ही आपको पूरे में सॉल्व करके देखना है। तो अब इसे सॉल्व कैसे करना है, कॉपी में से ओरली तो आप बता ही दोगे, लेकिन कॉपी में कैसे लिखना है आइए मैं आपको वो समझा देता हूँ। तो देखो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वहाँ पर हमें p x equal to x plus 5 दिया हुआ है ना, तो सबसे पहले आप क्या करोगे कि जो x है उसको जीरो मानोगे। यानी कि अगर हमको px जो है वो हमको कितना लाना है, यहाँ पर जीरो लाना है, तब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा वैल्यू है ना, यानी कि x plus 5 इसके इक्वल में कर देंगे जीरो। ठीक है, तो हमको पता चल जाएगा कि x का वैल्यू कितना आने वाला है। अब हमको चूंकि x का वैल्यू निकालना है तो 5 को इधर ट्रांसफर कर देंगे, तो हो जाएगा x equal to 0 पहले से है और ये 5 इधर प्लस में था, इधर आकर के -5 हो जाएगा। तो x का वैल्यू यहाँ से कितना निकल गया, 0 में से 5 माइनस होगा तो 5 आ जाएगा और बड़े नंबर में माइनस की साइन है तो -5 आ गया। इसका मतलब कि x equal to 0 ही क्या है इस पॉलिनोमियल के लिए क्या है, मतलब कि सॉरी x equal to -5 है वही इस पॉलिनोमियल की क्या है, 0 है। यहाँ पर आप स्टेटमेंट भी लिखना चाहो लास्ट में तो इस तरीके से लिख सकते हो कि x equal to -5 is a 0 for given polynomial. ठीक है, गिवन पॉलिनोमियल, जैसे हमने अभी पिछले वाले क्वेश्चन में किया था ना, सेम उसी तरीके से यहाँ पर आपको स्टेटमेंट लिखना है और कुछ अलग से स्टेटमेंट नहीं लिखना है, बस सॉल्व करने का ये तरीका आपको अपनाना है यहाँ पर। ठीक है, उससे आपको पता चल जाएगा कि एक्स, देखो हमने शुरू में बताया था, ओरली ही बता दिया था कि -5 आंसर आने वाला है, तो सॉल्व करोगे तो भी आपका -5 ही आएगा, कुछ अलग आंसर नहीं आएगा। एक तो ये फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्वेश्चन भी सेम ऐसे ही बना लेंगे। यहाँ पर हमको क्या दिया हुआ है सेकंड वाले में, p x equal to x minus में 5 दिया हुआ है। तो हमको क्या करना है कि px से जो आंसर लाना है वो 0 लाना है, तो बस यहाँ पर px से जो मेन वैल्यू है यानी x minus 5 लिखो इक्वल टू 0 लिख दो। तो यहाँ हमारा ये -5 को इधर ट्रांसफर करेंगे तो x equal to कितना हो जाएगा, 0 प्लस में 5 हो जाएगा। तो x का वैल्यू यहाँ से कितना निकल गया, प्लस का 5 निकल गया, यानी कि जो +5 है वही इस पॉलिनोमियल के लिए क्या है, 0 है। ठीक है, अगर हम लोग x का वैल्यू +5 रखते हैं तब इसका जो वैल्यू आएगा वो 0 आ जाएगा। तो ये इसका आंसर निकल गया। बाकी स्टेटमेंट ऐसे ही लिखना है तो बार बार मैं स्टेटमेंट लिख करके आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, सिंपल हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, आइए थर्ड वाला सॉल्व कर लें।
तो थर्ड वाला हमको क्वेश्चन कितना दिया हुआ है, px, ठीक है, इक्वल टू हमारे पास है 2x plus में 5। तो हमको क्या करना है, px equal to 0 लाना है। तो यहाँ हमारा ये जो हो जाएगा 2x plus में 5 इक्वल टू 0 हो जाएगा। यहाँ से x की वैल्यू निकालनी है, पहले 5 को ट्रांसफर कर दो, तो ये हो जाएगा हमारा 2x equal to -5, इधर जाकर के हमारा जो प्लस वाला 5 था इधर -5 हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, इस 2 को भी इधर ट्रांसफर करेंगे, तो x equal to -5 पहले से उधर है। देखो ये 0 को मैं यहाँ पर चूंकि लिख दे रहा था क्योंकि स्टार्टिंग के क्वेश्चन थे, नहीं तो 0 को लिखने की भी जरूरत नहीं है। अगर 0 है ना तो x को जब हम लोग इधर -5 को इधर ट्रांसफर करेंगे तो डायरेक्ट वो जाकर के +5 हो जाएगा। इस तरीके से 0 + 5 या 0 -5 आपको लिखने की जरूरत नहीं है, बस वही स्टार्टिंग क्वेश्चन था तो मैं सोचा अगर मैं डायरेक्ट लिख दूंगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि 0 कहाँ चला गया। तो इसी तरीके से आपको, क्योंकि 0 के देखो कोई मेन वैल्यू वहाँ पर नहीं रहता है, तो इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर से इसको गायब मैंने कर दिया। जब मैंने 5 को इधर ट्रांसफर किया तो ये +5 इधर जाकर के -5 हो जाएगा, 0 रहे या ना रहे, ठीक है। उसी तरीके से अब हम लोग 2 को इधर ट्रांसफर कर देते हैं तो 2 इसके साथ मल्टीप्लाई में था, इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा। इसका मतलब जो x का वैल्यू हो गया हमारा वो -5 बाई में 2 हो गया। समझ में आ रहा है ना कितना सिंपल है ये। ना जो हमारा अगला क्वेश्चन है फोर्थ नंबर का, उसे सॉल्व करें। ये हमारा फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है। यहाँ पर भी हमको क्या करना है, px का जो वैल्यू लाना है वो 0 लाना है। तो ये हो जाएगा हमारा 3x - 2 equal to 0। यहाँ से आप जल्दी से -2 को इधर ट्रांसफर करो तो 3x equal to हो जाएगा हमारा प्लस वाला 2, क्योंकि इधर माइनस में था इधर जाकर प्लस में हो जाएगा। अब हमको x की वैल्यू निकालनी है तो 3 को भी इधर ट्रांसफर करना पड़ेगा, तो x equal to हो जाएगा 2, 3 इधर मल्टीप्लाई में है, इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा। यानी फोर्थ वाले क्वेश्चन के लिए जो 0 लाना है तो वहाँ पर जो x का वैल्यू होगा वो 2/3 हो जाएगा। ये फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन सॉल्व करें। तो देखो ये हमारा फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है। यहाँ पर भी हमको क्या करना है, px equal to 0 लाना है। तो ये हो जाएगा हमारा 3x equal to 0, ठीक है। ये px की जो वैल्यू है वो उतार लो, इक्वल टू 0 लिख दो। x का हमको वैल्यू जानना है तो 3 को इधर ट्रांसफर करना पड़ेगा, तो x equal to 0/3 हो जाएगा। और 0/3 का मतलब क्या होता है, 0 होता है। 0 को किसी भी नंबर से डिवाइड करो तो आंसर 0 ही आएगा। यानी कि जो फिफ्थ नंबर वाले इक्वेशन के लिए अगर हमको 0 लाना है तो x का वैल्यू हमको क्या करना पड़ेगा, 0 करना पड़ेगा। अब देख लो यहाँ पर अगर हम लोग 0 रखेंगे x की जगह पर तब ना 3 मल्टीप्लाई 0 इक्वल टू 0 होगा। तो बस वही है कि x जगह पर हमको क्या करना पड़ेगा, 0 लिखना पड़ेगा। ये फिफ्थ वाला सॉल्व हो गया। आइए 6 और 7 जो लास्ट क्वेश्चन है उनको भी मैं आपको समझा दूँ। तो देखो ये हमारा 6 नंबर का क्वेश्चन है, ये 7th number का क्वेश्चन है। तो सिंपल आपको यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन दिया हुआ है, लेकिन साथ में ये भी मेंशन कर दिया गया है कि a equal to 0 नहीं है, ये ध्यान रखना है आपको। अगर ये जो हमारा कांस्टेंट नंबर होता है a b c d, ये सब जो कांस्टेंट है, अगर ये 0 हो जाएगा तो 0 मल्टीप्लाई तो किसी भी नंबर से होगा तो 0 ही आएगा आंसर। तो हमको इसका वैल्यू नहीं जानना, ये तो 0 हो ही नहीं सकता, ये कुछ भी हमारा नंबर होगा। जैसे आप प्रीवियस ईयर 5 क्वेश्चन अगर देखोगे तो कहीं पर भी हमारा जो नंबर था ना वो हमारा 0 नहीं दिया हुआ था अलग से, वो या तो 5 था या तो 2 था या तो -3 था, -2, इस तरीके से नंबर था, तो वो कभी भी 0 हमारा नहीं दिया जाता है। इसलिए यहाँ पर साफ साफ मेंशन कर दिया है कि a equal to not है ना, 0 नहीं है। बाकी इससे कोई मतलब नहीं है, सॉल्व आपको सेम वैसी पहले की तरह ही करना है। तो यहाँ हमारा कितना है, px equal to x दे दिया है, तो हमको क्या करना है कि px का जो वैल्यू है वो 0 लेकर के आना है। तो px की जगह में आप क्या करो, ax लिखो, ax equal to 0 हो जाएगा। तो हम लोग को क्या करना है, x की वैल्यू जाननी है, तो x equal to हमारा हो जाएगा 0 बाई में a, a को इधर ट्रांसफर करेंगे तो ये नीचे आ जाएगा, और किसी भी नंबर से जब हम 0 को डिवाइड देते हैं तो हमारा आंसर कितना आ जाता है, 0 ही आ जाता है। यानी कि यहाँ पर भी जो हमारा x का जो वैल्यू होगा वो 0 ही होगा। अगर हमको इस इक्वेशन को, इस पॉलिनोमियल को, इक्वेशन तो नहीं कर सकते, पॉलिनोमियल को अगर हमको 0 बनाना है तो x का जो वैल्यू वो 0 रखना पड़ेगा। सेम उसी तरीके सेवन्थ वाला भी है कि p x equal to c x plus d दिया हुआ है, और ये भी यहाँ पर मेंशन किया है कि c जो हमारा वो 0 नहीं है, और साथ में एक लाइन और छोटा सा लिखा हुआ था कि c और d जो है हमारा वो क्या है, रियल नंबर्स है, यानी कि वही हमारे जो नंबर्स होंगे ना वो है, वहाँ पर 0 नहीं है वो हमारा। तो ये कितना हो जाएगा हमारा आंसर यहाँ पर, तो हमको लाना है p x equal to 0, तो ये पी एक्स की जगह पर आप लिख लो सी एक्स प्लस में d equal to 0। पहले हमको d को इधर ट्रांसफर कर देते हैं तो सी एक्स इक्वल टू हो जाएगा माइनस डी, अब हम c को भी इधर ट्रांसफर कर देते हैं तो x equal to हो जाएगा माइनस डी बाई में c। तो यही हो गया इसका फाइनल आंसर। इस तरीके से आपको इन क्वेश्चन को सॉल्व करना था। सिंपल से क्वेश्चन है एकदम, बस आपको उसका मेथड पता होना चाहिए कि मेथड क्या है। तो ये सिंपल से मेथड ही मैंने आपको बता दिया। और लास्ट में अगर आपके टीचर बोलते हैं कि नहीं स्टेटमेंट भी लिख करके दो, तो जो मैंने आपको फर्स्ट वाला स्टेटमेंट बताया था ना सिंपल सा, वही स्टेटमेंट क्या करना है आपको उतार देना है। ठीक है, I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में जहाँ पर जो आगे के एक्सरसाइजेस हैं उनको भी मैं आपको सिंपल मेथड में समझा दूंगा। Thank you once again.